ये मेरे nail art के पुराने वीडियोस के पिक्चर्स हैं। इनके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और वीडियो के एंड में दे दूंगी। अगर आप ये वीडियो देखना चाहते हैं तो चेक कर सकते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. मैं हूँ Pragati. तो चलिए आइए आज बात करते हैं आज के nail art की वीडियो की। तो आज के nail art में मैं आपको बताने वाली हूँ, एक स्नेक डिज़ाइन बताने वाली हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पर ये सिल्वर कलर का नेल पेंट लिया है। अगर आप सिल्वर कलर का आपके पास नेल पेंट नहीं है तो इसकी जगह पर आप वाइट रंग का नेल पेंट या कोई भी लाइट कलर का नेल पेंट आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर बेस के लिए यहाँ पर हम जो भी नेल पेंट लेंगे, जैसे कि मैंने यहाँ पर ये सिल्वर कर लिया है तो इसका मैंने अपने दोनों हाथों में डबल कोट किया है। सिंगल कोट को ड्राई होने के बाद फिर मैंने डबल कोट किया है। अब मैं यहाँ पर ये nail art ट्यूब का यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास ये nail art ट्यूब अवेलेबल नहीं है तो इसको आप किसी भी कॉस्मेटिक शॉप से ले सकते हैं, ये ईज़िली अवेलेबल हो जाती है। तो अगर आपके पास ये ट्यूब नहीं है तो इसकी जगह पर आप कोई भी ब्लैक कलर का नेल पेंट लेंगे और टूथपिक की हेल्प से ये डिज़ाइन बना सकते हैं। इससे भी ये बहुत ईजिली बन जाता है ये डिज़ाइन। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है। और अगर आप मेरा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम की आईडी मैं आपको स्क्रीन पर मेंशन कर दूंगी और आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी चेक कर सकते हैं। तो सेम मैंने जैसे थंब में ये पैटर्न बनाया है।
अगर मेरे nail art से इंस्पायर होकर कोई भी nail art का डिज़ाइन आप बनाते हैं तो उसकी पिक्चर आप मेरे साथ इंस्टाग्राम पर share कर सकते हैं। आप मेरी इंस्टाग्राम आईडी पर मुझे टैग कर सकते हैं उसकी पिक्चर्स।
सभी nails में हम इसी पैटर्न को बना लेंगे और हमारा ये nail art बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो इसका फाइनल लुक मैं अभी आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए हमारा ये nail art बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है और बहुत ही ईजी और सिंपल डिज़ाइन मैंने आज आपको बनाना बताया है। जब भी मेरे पास nail art बनाने का बहुत ज़्यादा टाइम नहीं होता है तो हमेशा मैं इसी nail art को बनाती हूँ और ये बहुत जल्दी और इजी बन जाता है। मेरे ज़्यादातर वीडियो में आपने मेरे nails पर इस डिज़ाइन को लगा हुआ देखा होगा।
तो चलिए आइए बात करते हैं। अगर हमारे nail art करते समय साइड के किनारों में थोड़ा सा नेल पेंट लग जाता है तो मैं क्या करती हूँ, ईयरबड में थोड़ा सा नेल रिमूवर लगाती हूँ और साइड के किनारों पर जो भी मेरा नेल पेंट लगा होता है उसको रिमूव कर लेती हूँ। अगर आप साथ के साथ रिमूव करते रहेंगे तो साइड के किनारे हमेशा क्लीन रहेंगे। और अगर आप बाद में साइड के किनारों का नेल पेंट रिमूव करना चाहते हैं तो इस तरीके से कर सकते हैं। और लास्ट में अगर आप चाहें तो इसके ऊपर ट्रांसपेरेंट नेल पेंट का एक कोट लगा सकते हैं, बट मैंने इसको ऐसे ही रखा है, मैंने कोई भी इस पर ट्रांसपेरेंट नेल पेंट नहीं लगाया है।
तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है। तो thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.